ओके दिश्टेंट्स नेक्स चलते हैं जो हमारे पास मार्केटिंग और मार्केटिंग मिक्स में जो हमारे पास नेक्स कंसेप्ट नहुंता है तो नेक्स नहीं हमारा एलिमेंट्स और मार्केटिंग मिक्स इसे कहा जाता है विपनन मिश्रन के तत्व अब विपनन मिशन की तत्व हैं क्या आपके अब मार्केटिंग मिक्स में मैंने बताया था कि मार्केटिंग मिक्स क्या हैं डिफरेंट डिफरेंट पोल्सीज हैं जो एडोब करता है कोई भी बिजनसमेन अपनी प्रोडेक्ट को सक्सेस्फुल बनाने के लिए या अपने बिजनस को आगी और जजञाधा बढ़ाने के लिए उसकी ग्रोथ करने में के लिए अब यहां बगर अगर देखें मार्केटिंग मिक्स में कौन-कौन से ऐलेमेंट्स आते हैं यानि कौन-कौन से ऐसी चीज़ीं आते हैं जो marketing mix में include करनी होती है इसके अंदर आपके पास 4P आते है इन्हें कहा जाता है 4P of marketing यह सारे elements माने जाते हैं अब 4P कौन से हैं 4P हैं आपके पहला है आपका product दूसरा है आपका promotion तीसरा है आपका price और छोता है आपका place अगर हम जस्ट इनको एक बार देखें और एक simple brief इनका discussion करें तो इन में क्या क्या किया जाता है आप जैसे product है product के बारे में बहुत सारी चीजें सोचनी होती है क्या प्रोड़क का नाम क्या होगा उसका color क्या होगा उसका weight क्या होगा product को market में launch कब किया जाएगा बहुत सारी चीजें होती है product की packaging कैसे होगी अब कई बार packaging के उपर जो packing होती है product की packing के उपर भी product depend करता है अगर packing अच्छी होती है तो product market में sale easily हो जाता है promotion है promotion कैसे की जाएगी यानि promote कैसे किया जाएगा product को कौन-कौन से method यूज की जाएगे promote करने के लिए कि market में उसकी sale बढ़ानी है sale बढ़ाने के लिए customers को information देने के लिए कि ये नया product market में आया है तो उसको बताने के लिए कौन-कौन से नई-ने method यूज की जाएगे ये है आपका promotion price अब price policy भी यूज करनी पड़ती है ये भी marketing mix का एक element है price policy क्या है कि price कितना रखा जाए product का अब price ऐसा होना चाहिए price के लिए भी बहुत सी चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ती है mind में बहुत सी चीज़ें set करनी पड़ती है producer को ये seller को कि price ऐसा होना चाहिए जो आपको profit दे दे लेकिन साथ में ये भी सोचना पड़ता है कि price ऐसा भी हो जो competitor जितने है या तो उनकी equal ही हो या उनसे कम हो अगर उनसे ज़्यादा होगा तो आपका product customer क्यों purchase करेगा फिर उसके बीछे region आपको बताना पड़ेगा place कि आप एक item को एक जगे से दूसरी जगे कैसे पहुँचाएंगे यानि इस्तान क्या होगा उस उत्पाद का कि कई बर समझे क्या आती है कि production place production point अलग होता है और consumption point अलग होता है उस case में आ जाता है मारे पास place तो marketing mix के ये चार element होते हैं आपके इन चार element को four piece of marketing कहा जाता है product, promotion, price, place हम एक एक करके सभी को करेंगे तो सबसे पहले आता है इसके अंदर जो first of all है आपका वो है आपका product अब ये कहता है product से related हमें बहुत सारे decisions करने पढ़ते हैं कौन-कौन से जैसे जैसे product का नाम क्या होगा सबसे पहले product का नाम क्या होगा color क्या होगा उसके बाद उसका design क्या होगा उसके बाद उसकी quality कैसी होगी उसके बाद अगर देखें उसकी packaging कैसी होगी वेट क्या होगा product का ये सारे के सारे decisions हमें product के बारे में लेने पड़ते हैं तो ये कहता है यहां पर अगर देखें कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपकी product के लिए बहुत ज़्यादा important होती है कौन कौन सी एक तो branding एक आपका packaging एक labeling देखते हैं के करके तीनों चीजें करेंगे सबसे पहले आते हैं branding पर branding क्या है आपका branding वो सारी की सारी process है जिसके अंदर जो product है product की market के अंदर एक specific identity create कर दी जाती है एक specific identity create कर दी जाती है वो आपकी branding कही जाती है जैसे आपके biscuit आते हैं परले जी क्या है यह एक तरह से brand है यानि एक brand नेम है यह जो आपका परले जी है यह आपका brand नेम है तो परले जी जो है परले जी आपका brand नेम है तो हर product की branding करनी पड़ती है market में एक brand नेम specific choose करना पड़ता है तब ही जाकर product market में sale होता है तो branding क्या है branding में आपके पास तीन चीज़ें आती है ब्रेंडिंग को ऐसे simply कहा जाता है अब तीन चीज़ें क्या है सबसे बेले देखे branding क्या है distinct identification of a product यानि एक उतपाद की दूसरों से अलग पहचान है distinct identification अलग पहचान है दूसरों से जैसे जैसे shoes में अगर देखे Reboca shoes भी आता है woodland का भी आता है आपका लखानी का भी आता है आपका relax हो का भी आता है यह क्या है यह identification है है सारे shoes ही लेकिन सबका brand name अलग अलग है तो यह brand name यह क्या है आपका यह आपका सारा का सारा जो brand है brand के अलग अलग name रखे गए है अब उसके बाद ये कहता है कि branding actual में है क्या market में branding specific या special identification create करने के लिए है जो branding है आपका अब branding में अगर देखें यहाँ पर सबसे पहले आता है आपका brand अब brand क्या है brand आपका कोई एक word हो सकता है या कोई एक जो brand है first of all जो branding में आता है जो brand है brand आपका क्या है यह आपका कोई word हो सकता है specific या एक mark हो सकता है यह सारी चीज़ यह होती है जैसे आपके पास अगर हम देखें tooth waste आते हैं colgate है उसके बाद close up है उसके बाद test student है यह सारे की सारे क्या है यह brand है आपके तो यह सारे के सारे brand कहे जाते हैं आपके जो मैंने अभी आपको बताए है उसके बाद एक आपका brand name brand name है कि brand के उस पार्ट से brand name का meaning क्या है इसका मीनिग है कि brand name क्या है ये brand का आपका वो part है जिसे हम बोल सकते हैं जिसे हम कह सकते हैं जैसे आपके पास Samsung है ये brand name है ये आपका brand name कहा जाता है उसके बाद एक आत्ता आपके पास brand mark brand mark क्या है एक व क्यों specific उसका एक चिने है एक मार्क है जिससे आप किसी भी ब्रेंड को पहचान सकते है यानि ब्रेंड का वो पार्ट है जिसे आप ब्रेंड नेम तो है जिसे आप बोल सकते है जैसे जैसे वुडलेंड है वुडलेंड ब्रेंड नेम है ब्रेंड मार्क क्या है उसे आप बोल नहीं सकते लेकिन उससे आप brand को पहचान सकते हैं जैसे woodland के shoes अगर आपने देखे हो कभी woodland के shoes पे brand name तो woodland है और brand mark क्या है woodland के shoe पे अगर आप देखेंगे वहाँ पर आपको एक पेड मिलता है कुछ ही type का वो क्या है वो brand mark है आप उसे बोल नहीं सकते लेकिन वो mark वो identification है उस brand की Nike का shoes देखा है बोल तो सकते हैं Nike तो वो क्या है वो आपका जो Nike का shoes है वो आपका brand name है brand mark क्या है brand mark है उसके उपर tick का निशान लगा होता है shoe के उपर और देख सकते हैं अगर आपने कभी apple का phone देखा हो तो apple के जो phone आते हैं तो brand name क्या है apple है लेकिन अगर आप brand mark देखेंगे तो आप उसे बोल नहीं सकते बट आप उसको देखते ही पैचान लेंगे कि आपके पास तो apple का phone है तो पिछे जो है वो apple छपा होगा half apple जो आदा कटा हूँ apple है वो आपका प्रिंट किया हूँ में लेगा phone के पीछे तो ये आपके हैं आपके branding में brand उसके बाद brand name और brand mark तो next हम next day में करेंगे